नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। आई होप आप सारे बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम 10 अगस्त nd Shift CHSL 2020 का पेपर करने वाले हैं, ठीक है। करने वाले इन द सेंस कि हम दोनों साथ में ही करेंगे क्वेश्चंस को, और आप पेन कॉपी लेके बैठ जाओ। और जब स्टार्ट किया था तब मुझे नहीं लगा था 36 शिफ्ट, अ, कंप्लीट करना इतना, अ, आसान होगा, लेकिन आप लोगों का जो प्रेम रहा, आप लोगों के जो कंटेंट पसंद आने का तरीका रहा, आप लोगों ने जो कमेंट्स किए, उससे एनर्जी मिलती गई। और अब हम 33वीं शिफ्ट शायद ये होगी जो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इसके बाद 3 शिफ्ट और बची है, 36 शिफ्ट ये ख़त्म हो जाएगी और मेरे सिर से एक जिम्मेदारी वाला जो बोझ था वो उतर जाएगा, फिर हम कुछ नया प्लान कर पाएंगे, ठीक है। ये आपके C G L, C H S L, C P O, M T S जो 2021 के एग्जाम्स होंगे, 2022 के एग्जाम्स होंगे, उसके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। और फिर हम कोर्स प्लान कर रहे हैं, देखते हैं कि क्या होता है इन फ्यूचर। भगवान का अगर सब कुछ कृपा बनी रही, ईश्वर कृपा, और आप लोगों का ऐसा ही प्रेम बना रहा तो वो भी करेंगे, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं, पहले प्रश्न पे आते हैं। बकवास ज़्यादा नहीं करेंगे, पढ़ाई के बीच बीच में होता रहेगा, लेकिन ये क्वेश्चन 20 क्वेश्चन कराने हैं। डीआई का आपको पता है कंपाइल्ड वीडियो मिलने वाली है, तो 20 क्वेश्चन में 20 से 22 मिनट से ज़्यादा नहीं लेंगे, क्योंकि उससे ज़्यादा टाइम लेना मतलब आपका टाइम वेस्ट करना होगा। कहा गया find the compound interest on a sum of 7500 for 4 years if rate of interest is 20% per annum for the first 2 years and 10% per annum for the next 2 years. 7500 रुपये पे 4 साल का कंपाउंड इंटरेस्ट निकालना है। पहले 2 सालों के लिए जो ब्याज दर है वो 20% वार्षिक है और अगले 2 सालों के लिए 10%। तो बहुत आसान सा क्वेश्चन बनेगा। आपको पता है 20%, 20%, 10%, 10% इतने का सक्सेसिव अगर निकाल लेंगे तो आपका क्वेश्चन आसान हो जाएगा, ठीक है। अब देखो 20 20 का कितना हो गया 44, 44 और 10 का कितना हो जाएगा 44 प्लस 10 प्लस 4.4 यानी कि अट्ठावन दशमलव चार हो जाएगा। ये यहाँ तक हो गया। अट्ठावन दशमलव चार और 10 का कितना हो जाएगा अट्ठावन दशमलव चार धन 10 धन पाँच दशमलव आठ चार, जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा अट्ठावन पाँच तिरसठ दस तिहत्तर एक, देखो ये हो जाएगा आठ पाँच तेरह एक चौदह और पाँच एक छः एक सात, यानी चौहत्तर दशमलव दो चार परसेंट हो जाएगा। चौहत्तर दशमलव दो चार परसेंट। आपको पता है कि पचहत्तर सौ का एक परसेंट पचहत्तर है, तो पचहत्तर, चौहत्तर दशमलव दो चार परसेंट कितना हो जाएगा, 75 से गुणा कर देंगे तो पचहत्तर चौको तीन सौ हासिल आएगी तीस, पचहत्तर दूना डेढ़ सौ, तीस एक सौ अस्सी हासिल आएगी, अ, अट्ठारह, पचहत्तर चौको तीन सौ और अट्ठारह तीन सौ अट्ठारह हासिल आएगी इकतीस, और पचहत्तर सत्ते कितना होता है अ, सात सत्ता पाँच सौ पच्चीस और तेईस, पाँच सौ पच्चीस और तेईस पाँच सौ छप्पन, तो ये आपका पचपन अड़सठ रुपये ब्याज हो जाएगा। एक तो ये तरीका था, ये कम कैलकुलेटिव है। अदरवाइज आप क्या कर सकते थे, पचहत्तर सौ रुपये पे आपको पता है 2 साल के लिए 20% यानी one plus twenty by hundred power two, तो one plus one by five यानी six power five power two इतना हो जाता, और into one plus ten by hundred यानी वन प्लस वन बाई टेन यानी इलेवन बाई टेन पावर टू, दो साल ये हो जाता, तो इतना नेट अमाउंट आता। इसमें से 7500 घटा देते तो भी आपका आंसर आ जाता है। ऐसे भी करवाए दे रहा हूँ, ये 7500 हो गया, छत्तीस गुणे एक सौ इक्कीस हो जाएगा, माइनस पच्चीस सौ बटे पच्चीस सौ हो जाएगा, इतना हो जाएगा, ठीक है। तो पच्चीस सौ तीया पचहत्तर सौ, छत्तीस गुणे एक सौ इक्कीस करेंगे तो छत्तीस इक्कम छत्तीस, छत्तीस दूना बहत्तर और तीन पचहत्तर हासिल आएगी सात, और छत्तीस इक्कम छत्तीस सात तैंतालीस, तैंतालीस सौ छप्पन में से पच्चीस सौ घटाएंगे यानी ये हो जाएगा अट्ठारह सौ छप्पन, अट्ठारह सौ छप्पन गुणे तीन का हो जाएगा आपका उत्तर। तो अट्ठारह तिया चौवन एक पचपन और तीन छक अट्ठारह और तीन पचे पंद्रह यानी अड़सठ और तो पचपन सौ अड़सठ ऐसे भी हो जाएगा। तो किसी भी क्वेश्चन को करने का एक नहीं हजार तरीका होता है, आपको कौन सा तरीका बेस्ट लगता है, आपने किस तरीके पर प्रैक्टिस करी वही एग्जाम में याद आता है। अगला प्रश्न देखो, अगर x plus one by three x is equal to five, twenty seven x cube plus one upon x cube निकालना है। अब twenty seven x cube plus one upon x cube निकालने के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, three x plus one by x होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से तीन से मल्टीप्लाई कर दो तो तीन x plus one upon x की वैल्यू हो जाएगी पंद्रह। अब अगर इसका क्यूब करोगे तो सत्ताईस x cube plus one upon x cube आ जाएगा, ठीक है, प्लस थ्री ए बी यानी कि तीन तीन नौ इंटू ए प्लस बी यानी कि ये कितना हो जाएगा पंद्रह, और ये बराबर पंद्रह का क्यूब, पंद्रह का क्यूब कितना होता है पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह दूना तीस सात सैंतीस और पंद्रह दूना तीस तीन तैंतीस, तैंतीस सौ पचहत्तर होता है। तैंतीस सौ पचहत्तर में से एक सौ पैंतीस घट जाएगा यानी कि आपका बत्तीस सौ चालीस हो जाएगा। पंद्रह का क्यूब डायरेक्ट याद हो तो भी सही है, नहीं याद है तो दो सौ पच्चीस गुणे पंद्रह कर लेना, आपका उत्तर हो जाएगा। सिंप्लीफिकेशन का सवाल देखिए, दाग देना है तुरंत। कैसे, आप देखो सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करोगे तो पंद्रह प्लस पैंतीस चालीस हो गया, तो पचास हो गया, पचास का चार बटे पाँच गुना चालीस, चालीस में से ग्यारह से तीन बटे पाँच घटेगा तो ये कितना हो जाएगा अट्ठाईस सही दो बटे पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब अट्ठाईस सही दो बटे पाँच कितना होता है एक सौ बयालीस बटे पाँच, एक सौ बयालीस बटे पाँच से डिवाइड करना है दो सौ चौरासी बटे पाँच में, पाँच पाँच कट जाएगा, एक सौ बयालीस दूना दो सौ चौरासी होता है। आपसे कहा गया कि एक संख्या दी गई है जो डिविजिबल है आठ से भी ग्यारह से भी। पहले संख्या लिखो four A three zero six seven six eight V two. ये आठ से डिविजिबल, डिविजिबल कब होगी, जब लास्ट थ्री डिजिट आठ से कट जाएगा। तो आठ सौ आठ बी दो जो संख्या है वो आठ से कटनी चाहिए। तो बी बराबर अगर हम जीरो रखते तो नहीं कटेगी, बी बराबर एक रखेंगे तो भी नहीं कटेगी, बी बराबर दो रखेंगे तो भी नहीं कटेगी, बी बराबर तीन रखेंगे अगर तो कट जाएगी। आठ सौ बत्तीस आठ से कटती है यानी बी की स्मॉलेस्ट वैल्यू तीन होगी। अब आपको ग्यारह से डिविजिबल बनाना है, ग्यारह से डिविजिबिलिटी का रूल होता है अल्टरनेट डिजिट का सम ले लो, अल्टरनेट डिजिट का सम ले लो, यानी कितना हो जाएगा A plus seven plus eight plus two, यानी ए प्लस पंद्रह प्लस दो, यानी ए प्लस सत्रह ये हो जाएगा, और जो बचा उसका सम ले लो, ए प्लस सत्रह इसका सम हो गया, और जो बचा चार तीन सात छः तेरह छः उन्नीस और तीन बाईस, और इन दोनों का अंतर ले लो, या तो ये जीरो होना चाहिए या तो ग्यारह के टेबल का होना चाहिए। अगर मैं मानता हूँ कि भैया ए प्लस सत्रह माइनस बाईस यानी ए माइनस पाँच जीरो है तो ए बराबर पाँच हो जाएगा, और अगर मैं ए माइनस पाँच बराबर ग्यारह तो ए बराबर सोलह हो जाएगा, जो कि ए बराबर सोलह पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि ए की मैक्सिमम वैल्यू नौ हो सकती है। तो स्मॉलेस्ट वैल्यू ए की पाँच आ गई, बी की तीन आ गई, यही पूछा गया था आपसे।
अगला प्रश्न डीआई है, छोड़ेंगे। आपको मैं बता दूं जहाँ पे 11, 8, 9 ये सब आए ना, तो यहाँ पे आप सबसे पहले डिविजिबिलिटी 8 से चेक करा करो, क्योंकि 8 यूनिट डिजिट वाला जो मतलब लास्ट 3 डिजिट जो है, जो नंबर बन रही है, उससे अगर आपकी कोई इन मतलब ऐसी संख्या उसमें दी गई होती है जहाँ पे स्टार होता है या जिसकी वैल्यू फाइंड करनी होती है, तो 8 से डिविजिबिलिटी चेक करने में उसकी वैल्यू निकल जाती है। फिर आप अगले पे जाओगे तो आसान बनेगा क्वेश्चन। क्वेश्चन बड़ा सा दिख रहा है, हो सकता है फर्स्ट गो में आपसे ना हो या आप डर जाओ, लेकिन अगर बेसिक पता रहेगा तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं। बेसिक से आराम से बिना गलत किए हुए आप कर सकते हो, क्योंकि कोई ट्रिक से जाओ, 2 मिनट लगाओ या मान लो 1 मिनट लगा रहे हो और गलत हो जा रहे हो, तो आप फिर से स्टार्ट करो कि ये 1 मिनट तो वेस्ट हो गया ना। तो समटाइम्स आपको बेसिक पे ज़्यादा कमांड होनी चाहिए ऐसे क्वेश्चंस में जो आपको थोड़ा सा ट्रिकी, थोड़ा सा झमेले टाइप के लगे। Again, in a workshop with 80 students and 10 resource persons, sweets were distributed at the end of the workshop. The amount spent for distributing sweets to each student was 30% of the total number of students and amount spent towards each resource person was 40% of total number of students. The total amount spent for sweet distribution in the workshop. कहा गया कि 80 स्टूडेंट हैं वर्कशॉप में, ठीक है, और 10 रिसोर्स पर्सन है, ठीक है, आरपी लिख दे रहा हूँ। कहा गया कि sweets were distributed at the end of the workshop, मिठाइयाँ बांटनी थी। कहा गया कि ईच स्टूडेंट को जो मिठाई बांटी गई उस पर 30% खर्चा है टोटल नंबर स्टूडेंट्स का, यानी कि प्रत्येक स्टूडेंट पे 80 का 30% यानी 24 रुपए की मिठाई स्टूडेंट को मिली। एंड कहा गया amount spent towards each R P was 40%, यानी 40% किसका, 80 का, 80 का 40% 32, यानी जो रिसोर्स पर्सन थे उनको 32 रुपए की मिठाई एक एक को दी गई और बच्चों को 24 की। तो टोटल मिठाई कितनी हो गई, 80 गुणे 24 इधर हो गई, यानी कि 1920 की मिठाई इधर हो गई और 320 की मिठाई इधर हो गई। तो टोटल कितने की मिठाई हुई, 1920 प्लस 320 यानी 2240 की मिठाई टोटल हो गई, right. Sine square x minus three cos square x is equal to zero. तो एक्स की वैल्यू भी रख सकते हो क्योंकि एक्स 30 45 60 ही चेक करना है आपको। आप देखो साइन स्क्वायर एक्स बराबर तीन कॉस स्क्वायर एक्स लिखा है, तो हम कह सकते हैं sine square x upon cos square x बराबर तीन, यानी टेन स्क्वायर एक्स तीन, तो टेन एक्स बराबर कितना हो जाएगा रूट थ्री। अब tan x is equal to root three, तो एक्स की वैल्यू सिक्सटी डिग्री अपने आप हो जाएगी। आपको दिया गया one plus four x square plus sixteen x power four बराबर इतना, ये बराबर इतना, तो आपको one plus two x plus four x square. आपको मैंने एक फार्मूला बताया कि a power four plus a square b square plus b power four, इसका दो फैक्टर होते हैं, एक होता है a square plus a b plus b square और दूसरा होता है a square minus a b plus b square. ये पता है ना आपको। तो आप देखो आपको यहाँ पे ये वाला वैल्यू दी गई, यहाँ पे ये वाली वैल्यू दी गई, तो ये कितनी हो जाएगी, इतना बटे इतना, यानी पहले वाला 512 बटे दूसरा वाला चौंसठ, यानी कि आपका उत्तर 8 हो जाएगा, ठीक है। तो वो फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए बस। ये डीआई का क्वेश्चन है, डीआई के लिए मैं फिर से एक बार बता रहा हूँ कि आपको क्या बढ़ाना होता है, कैलकुलेशन, नॉर्मल कैलकुलेशन स्पीड अगर आपकी अच्छी है तो डीआई डरावने इंसान से दरिद्र इंसान बना सकते हो आप ये नंबर दिलाने के लिए केवल क्वेश्चंस आते हैं। ऐसा प्रश्न आपको आ, मुझे जो मैं बता रहा हूँ पहली बार मैंने देखा था 2017 मेंस के पेपर में, मेरे पेपर में आया था। उससे पहले मैंने कहीं करा था कैट का या किसी का पेपर सॉल्व कर रहा था, तो उसमें ये क्वेश्चन मिला था। और कैट ये नहीं कह रहा भाव बनाने के लिए कि मैं बड़ा कैट कैट खेलता था, लेकिन मेरी शौक थी, मतलब मुझे मैथ्स इन द लास्ट, मतलब at the last of the time मुझे पढ़ाना था, तो इस वजह से मैं मैथ्स थोड़ा सा अच्छा कर रहा था कि बहुत अच्छा हो जाए और ये कर लूँ वो कर लूँ। प्रैक्टिस मुझे पसंद भी है मैथ आज भी, इस वजह से पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि X Y Z are three positive number such that Y is four by five times of X, यानी वाई जो है वो चार बटे पाँच गुना है एक्स का, कोई दिक्कत नहीं, हमने लिख दिया। Z is five by eight times of Y, Z जो है पाँच बटे आठ गुना है वाई का, ऐसा कहा गया। तो यहाँ से एक्स और वाई जेड में रिलेशन निकाल लो, यानी पाँच बटे आठ इंटू वाई की वैल्यू चार बटे पाँच एक्स रख दोगे तो ये आपका हो जाएगा वन बाई टू एक्स, यानी कि वाई जेड की जो वैल्यू है यहाँ से हम कह सकते हैं जेड बराबर एक्स बाई टू, ऐसा कुछ हो गया। कहा if the average of reciprocals of X Y and Z, average निकाला गया है किसका, one upon X plus one upon Y plus one upon Z. अगर इनका एवरेज सत्रह बटे दो सौ चालीस है तो योग कितना हो जाएगा, तीन से गुणा कर दो यानी सत्रह बटे अस्सी। कहा गया average of three times of X and five times of Y. अब ये कैलकुलेटिव प्रश्न है, यानी थ्री एक्स प्लस पाँच वाई का एवरेज निकालना है, यानी थ्री एक्स प्लस पाँच वाई बटे दो निकालना है। आसान सा क्वेश्चन है। वन अपॉन एक्स लिखा रहे तो वन अपॉन वाई कितना हो जाएगा, देखो वन अपॉन वाई यहाँ से हो जाएगा, क्योंकि one upon X plus one upon Y यानी कि पाँच बटे चार X plus one upon Z कितना हो जाएगा, टू बाई एक्स, ये बराबर दिया गया सत्रह बटे अस्सी। हर बराबर कर लो, यानी फोर एक्स यहाँ हो गया, यहाँ पे चार हो जाएगा, पाँच नौ हो जाएगा और यहाँ पे चार चार से गुणा हो जाएगा यानी सत्रह, यानी सत्रह बटे चार एक्स बराबर सत्रह बटे अस्सी, यानी एक्स बराबर बीस आ गया। अब एक्स बराबर बीस आ गया तो वाई की वैल्यू निकाल लो, वाई बराबर कितना हो जाएगा सोलह, वाई बराबर सोलह, एक्स बराबर बीस, वाई बराबर सोलह, तो यहाँ पे पुट कर दो तो एक्स बराबर बीस यानी साठ प्लस अस्सी बटे दो, साठ अस्सी एक सौ चालीस का आधा सत्तर। बहुत आसान सा क्वेश्चन है, बस कैलकुलेशन आपको वर्क करना है बस। अच्छा, पहले A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का फॉर्मूले पे डायरेक्ट क्वेश्चन आता था, अभी थोड़ा सा उन्होंने चेंज कर दिया। देखो ये अगर ए माने, ये बी माने, ये सी माने, तो A plus B plus C आपको दिया गया, A cube plus B cube plus C cube दिया गया, आपको एक्स वाई जेड दिया गया, तो आपको इसकी वैल्यू यानी A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A निकालना है। देखो ध्यान से, A cube plus B cube plus C cube क्या होता है, थ्री ए बी सी, यानी three into two X into three Y into four Z, bracket में होता है, sorry plus A plus B plus C यानी कि two X plus three Y plus four Z eleven into क्या होता है, आपको सीधे सीधे पता है कि भैया A plus B plus C अगर पता है, A cube plus B cube plus C cube पता है, तो आपको A cube plus B cube plus C cube के फॉर्मूले में रखना होता है, जो कि होता है थ्री ए बी सी, हमने लिख दिया, plus A plus B plus C into into A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus A, यानी कि ये वाला टर्म, इसको हम थोड़ी देर के लिए एम एज्यूम कर लें, यानी ये एम, और ये बराबर आपको दिया गया एक सौ पाँच, क्योंकि A cube plus B cube plus C cube एक सौ पाँच दिया। तो यहाँ पे तीन दूनी छः, तीन अट्ठारह चौको बहत्तर, बहत्तर एक्स वाई जेड, यानी ये बहत्तर लिखा हुआ है, इधर आ जाएगा, बहत्तर घट जाएगा यानी तैंतीस बचेगा। ग्यारह एम बराबर तैंतीस, तो एम बराबर तीन। एक लाइन का प्रश्न था लेकिन लिखा चौदह लाइन में था, समझ आ रहे हैं ना। आपको A plus B plus C दिया गया था, A cube plus B cube plus C cube दिया गया था, तो आपको पता है A cube plus B cube plus C cube बराबर होता है three A B C plus A plus B plus C, जिसकी वैल्यू ग्यारह दी गई, इंटू जो ये वाला टर्म है ये आ जाता। कहा गया if the length of a chord of a circle that makes an angle of sixty degree with the tangent drawn at one end point of the chord is eight root three, तो रेडियस निकालनी। देखो एक कॉर्ड है, देखो पहले ऐसे समझो, ये मान लो जीवा है, ठीक है, ये एक स्पर्श रेखा है जिससे साठ अंश का कोण बनाती है, ये सिक्सटी डिग्री का कोण बनाती है। एक मिनट कलर चेंज कर दे रहा हूँ यहाँ पे, सिक्सटी डिग्री का कोण बनाती है। आपको रेडियस निकालनी है, सेंटर मान लो ओ, ठीक है, यहाँ से इसको मिला दो तो ये परपेंडिकुलर होगा, दैट्स ऑल, ओके। अच्छा आपको रेडियस निकालनी है लेकिन इसकी लंबाई दी गई है आठ रूट तीन। अब आपको सबसे पहले समझना है, देखो अगर मैं मान लूँ ये ए है, ये बी है, ए बी जीवा, ध्यान से देखिएगा, ए बी जीवा अगर किसी टेंजेंट के साथ सिक्सटी डिग्री का कोण बनाती है तो ये वृत्त के परिधि पे भी उतने का ही कोण बनाएगी, यानी ये वाले कोण की अगर मैं वैल्यू बात करूं तो ये भी साठ अंश का होगा। ये आपको थ्योरम पता है कि अगर ये chord subtends theta angle with the tangent drawn at one end of the chord then it will subtend same angle on the circumference of the circle, यानी कि वृत्त की कोई जीवा अगर एक स्पर्श रेखा जो उसके किसी सिरे से होके जाती है उसके साथ थीटा कोण बनाती है तो वो जीवा वृत्त के परिधि पे भी उतना ही कोण बनाएगी। अगर ये परिधि पे साठ का बना रही है तो यहाँ पे सेंटर पे एक सौ बीस का बनाएगी, यानी ये वाला कोण एक सौ बीस हो जाएगा, एक सौ बीस। अब अगर ये वाला एक सौ बीस हो गया, यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो ये आपको पता है नाइन्टी हो जाएगा, और ये वाला कोण कितना हो जाएगा सिक्सटी, ठीक है। अब आपको पता है कि पूरी ए बी की लंबाई आठ रूट तीन थी, तो अगर ये परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो ये इतना चार रूट तीन हो जाएगा। अब ट्रायंगल ए ओ एम को देख लो, ये ए हो गया, ये ओ हो गया, ये एम हो गया। हमें ए ओ यानी त्रिज्या निकालनी है, हमें ये वाला कोण पता है कितना है, ये साठ है, आपको ये वाली ए एम की लंबाई पता है चार रूट तीन। अब आप यहाँ पे क्या लगाओगे कि ये आपकी इस वाले की वैल्यू आ जाए। अगर मैं बात करूँ साइन सिक्सटी, तो साइन सिक्सटी बराबर कितना हो जाएगा मेरे भाई, देखो साइन सिक्सटी लंब चार रूट तीन बटे ए ओ, यानी ये रूट थ्री बाई टू बराबर चार रूट तीन बटे ए ओ, तो रूट तीन रूट तीन कट गया, यानी ए ओ बराबर चार दूनी आठ, दैट्स ऑल. बेसिक से कर लेंगे। तो ये समझाने में इतना टाइम लगा, अगर आप करोगे तो बहुत आसान। कहे Gaurav bought some articles at five for six, यानी सिक्स रुपये में फाइव आर्टिकल खरीदे और बेचा ग्यारह रुपये में दस के हिसाब से, तो आपका लॉस परसेंट छः बटे पाँच में खरीदा, यानी हम कह सकते हैं बारह बटे दस में खरीदा और ग्यारह बटे दस का बेचा, यानी कह सकते हैं बारह का खरीदा ग्यारह का बेचा, यानी एक का लॉस आउट ऑफ बारह, तो एक बटे बारह कितना परसेंट होता है, आठ से ही एक बटे तीन परसेंट, यही पूछा गया था।
कहा गया कि पंद्रह आदमी छः घंटे पर दिन काम करते हुए नौ सौ कमाते हैं, यानी आप कह सकते हो नब्बे घंटे अगर एक ही आदमी काम करे तो उसे नौ सौ रुपये मिलते हैं। तो कहा गया बीस परसेंट दस घंटे पर डे काम करते हुए कितना कमाएंगे, बीस परसेंट अगर एक दिन में एक आदमी दस घंटे काम करता है तो टोटल का, काम कितने घंटे हो जाएगा, दो सौ घंटे। देखो नब्बे घंटे का नौ सौ रुपये, नब्बे घंटे का, देखो पंद्रह आदमी छः घंटे पर डे काम करते हैं तो नब्बे घंटे हो जाता है, नब्बे घंटे का नौ सौ यानी एक घंटे का दस रुपये, तो दो सौ घंटे का दो हज़ार रुपये मिलेंगे। अच्छा, ऐसा ना मान लेना कि भैया आदमी हमारे यहाँ रामू कम काम करता है तो उसको कम रुपए मिलते हैं, श्यामू मिस्त्री है तो उसको, यहाँ पे मैथ्स में ऐसा अगर दिया जाएगा तभी मानना, अदरवाइज मान लेना कि सारे बराबर काम करते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देख लो, आगे five cot theta plus root three cosec theta divided by this one is equal to one, तो आपको इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, theta lies between zero to ninety degree, ठीक है। और जीरो भी नहीं हो सकता, नाइन्टी भी नहीं हो सकता, वैल्यू पुटिंग से भी कर सकते हो, लेकिन मैं आपको पता ही होगा कि मैं ज़्यादातर बेसिक पे फोकस करता हूँ। Five cot theta plus root three cosec theta, और इससे ज़्यादा आसान से आसानी से हो जाता है, बराबर हो जाएगा two root three cosec theta और प्लस थ्री कॉट थीटा, ठीक है। अब देखो कॉट थीटा वाले को एक टाइम, तो five cot theta minus three cot theta, यानी यहाँ पे लिखा है two cot theta, root three cosec theta two root three cosec theta, यानी कि रूट थ्री कॉसेक थीटा बचा, यानी टू कॉट थीटा बराबर रूट थ्री कॉसेक थीटा, यानी यहाँ से कह सकते हैं two cos theta upon sine theta बराबर root three into one upon sine theta. Sine theta sine theta cut गया, यानी कॉस थीटा बराबर हो गया रूट थ्री बाई टू, यानी थीटा थर्टी हो गया। अब थीटा थर्टी तो इसमें पुट कर लो, तो seven by two into cot square theta यानी कॉट थर्टी का स्क्वायर यानी तीन माइनस तीन बटे चार कॉस कॉसेक स्क्वायर थीटा यानी कि चार डिवाइडेड बाई चार साइन स्क्वायर थीटा यानी चार गुणे एक बटे चार प्लस तीन बटे दो गुणे एक बटे तीन, ये आपका हो जाएगा। इसी को सॉल्व कर लेना है, आपका उत्तर आ जाएगा। तो इक्कीस बटे दो में से तीन घटेगा तो ये आपका पंद्रह बटे दो हो जाएगा, नीचे एक प्लस एक बटे दो यानी तीन बटे दो, दो दो कट गया, तीन पच्चे पंद्रह। कहा गया कि त्रिभुज की तीन भुजाएं एक बटे तीन, एक बटे पाँच, एक बटे चार के अनुपात में इसका पेरीमीटर इतना है, तो आपको ग्रेटेस्ट साइड और स्मॉलेस्ट साइड के बीच का डिफरेंस निकाल। अब रेशियो इस फॉर्म में हो नहीं सकता, आपको पहले सही फॉर्म में चेंज करना। तीन, तीन पाँच और चार का एलसीएम ले लोगे, यानी कि साठ से मल्टीप्लाई कर दोगे तो यहाँ पे आ जाएगा बीस, यहाँ पे आ जाएगा बारह, यहाँ पे आ जाएगा पंद्रह, ये अनुपात। अगर मैं मानूँ पहली भुजा बीस, दूसरी भुजा बारह और तीसरी भुजा पंद्रह की है, तो आपका परिमाप कितना होना चाहिए सैंतालीस, सैंतालीस बराबर एक सौ इकतालीस दिया गया, यानी एक बराबर एक रेशियो बराबर तीन हो गया। अब आपको ग्रेटेस्ट साइड और स्मॉलेस्ट साइड के बीच का डिफरेंस निकालना था, तो बीस और बारह का डिफरेंस आठ रेशियो है और एक रेशियो बराबर तीन है, तो आठ तीन चौबीस सेंटीमीटर। कहा गया कि अगर अड़तालीस स्पीड होती है तो रघु कोई जर्नी दो घंटे अट्ठाईस मिनट में कर लेता है, अगर उसे एक घंटे छत्तीस मिनट में करना है तो उसकी स्पीड कितनी होनी चाहिए। पहले आप दूरी निकालो, आपको पता है अड़तालीस घंटे अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से दो घंटे अट्ठाईस मिनट यानी दो सही अट्ठाईस बटे साठ यानी दो सही सात बटे पंद्रह घंटे वो चलता है, ठीक है। अड़तालीस की स्पीड से दो सही सात बटे पंद्रह घंटे चलता है, तो इतनी दूरी हो गई। अब इसको कवर करना है एक घंटे छत्तीस मिनट, यानी एक घंटे छत्तीस मिनट बोलते हैं तो एक सही तीन बटे पाँच घंटे में, तो आपको पता है ये डिस्टेंस है, टाइम से डिवाइड कर देंगे तो नई स्पीड आ जाएगी, यानी आपका लिखा हुआ अड़तालीस गुणे सैंतीस बटे पंद्रह बटे आठ बटे पाँच, पाँच तिया पंद्रह, आठ तिया चौबीस, दूना अड़तालीस, यानी दो गुणा सैंतीस चौहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे अगर उसकी स्पीड हो तो वो सेम दूरी को एक घंटे छत्तीस मिनट में कवर कर लेगा। कहा गया कि एस एक पॉइंट है क्यू आर पे, पी क्यू आर ट्रायंगल है, क्यू एस दिया गया आपको। एक मिनट, ऐसा खटिया ट्रायंगल तो बने बना ही नहीं सकता मैं यार, ये क्या हो रहा है। चलो फिर भी मैं इसी पे करूँगा, टाइम क्यों बेकार करना। कहा कि पी क्यू आर एक ट्रायंगल है, तो क्यू आर पे एक बिंदु एस इस प्रकार से कि क्यू एस बराबर दस दिया गया, क्यू आर बराबर अट्ठारह यानी ये आठ हो जाएगा। पी एस आर जो कोण है, एक मिनट, पी एस आर, एक मिनट, पी एस आर ये वाला कोण, पी एस आर आपका कोण जो है वो क्यू पी आर के बराबर है, क्यू पी आर यानी ये पूरे वाले कोण के बराबर है। तो आपको पी आर की लंबाई निकालनी है, ध्यान से देखिए। आपको अगर मानो इसको थीटा, तो या ऐसे छोड़ो, आपको पता है क्यू पी आर कोण की वैल्यू कितनी है, पी। देखो क्यू पी आर को अगर हम पी माने तो ये पी हो, एक पी है एक आर है, तो तीसरा अपने आप क्यू हो जाएगा, यानी ये वाला कोण क्यू के बराबर होगा। अब ट्रायंगल क्यू एस आर को देखो, ट्रायंगल क्यू एस आर को देखो, आपको पता है क्यू एस आर में क्या, ट्रायंगल क्यू एस आर को देखो, triangle Q S R, triangle Q S R नहीं, ट्रायंगल पी एस आर को देखो, तो पी एस आर, या आप कहें कि यहाँ पे देख सकते हैं S, triangle S P R को देखो और ट्रायंगल पी क्यू आर को देखो, दोनों सिमिलर हो गए। देखो दोनों के तीनों तीनों एंगल बराबर, कोण एस जो इसका है एस पी आर का, यानी ये वाला कोण वो पी है और इसका भी पी है। ऐसे कोण एस पी आर मतलब त्रिभुज एस पी आर का कोण पी देखो तो ये क्यू के बराबर है, यानी ये वाला कोण क्यू के बराबर है तो ये क्यू के बराबर हो गया, और आर दोनों में कॉमन है, तो इसका आपको सीधे सीधे पता चल गया क्या हो जाएगा। आप सीधे सीधे देखो, यहाँ से हम कह सकते हैं एस पी बटे पी क्यू बराबर पी आर बटे क्यू आर बराबर हो जाएगा आर एस बटे पी आर। अब आपको निकालना क्या है, पी आर, यानी ये इसमें आना है। अब धड़ाधड़ वैल्यू पुट कर दो, कहाँ पे आपको क्या पता है, आपको पता है क्यू आर और आपको पता है पी आर, आपको पता है क्यू आर, आपको पता है पी आर। अब इसमें वैल्यू रख के सेटिस्फाई करवा लो। तो एस पी की वैल्यू कितनी दी गई है हमें नहीं पता एस पी कितना है, तो एस पी वाला, एस पी और पी क्यू वाला हटा ही दो, ठीक है, एस पी और पी क्यू। तो पी आर, पी आर हमें नहीं पता बटे ये क्यू आर कितना है, क्यू आर है आपका अट्ठारह बराबर आर एस कितना है, आर एस देखो आठ बटे पी आर, यानी पी आर का स्क्वायर बराबर एक सौ चौवालीस, यानी पी आर बराबर बारह हो जाए। आपको बस सीधे सीधे सिमिलरिटी अगर समझ में आ गई, एक बार सिमिलरिटी समझ में आ गई, आप देख लीजिएगा ट्रायंगल प्लेलिस्ट में मैंने सिमिलरिटी बहुत अच्छे से करवाई, तो सिमिलरिटी समझ में आ गई तो आपको ये चीज़ें करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। आपको दो भुजाएं दी गई हो, एक भुजा दी गई हो। अब आपको यहाँ से एक चीज़ और समझ में आया, टीचर्स आपको क्या करते हैं मध्यभ्रम करने के लिए, तो भैया अगर पी एस आर बराबर क्यू पी आर हो और ये क्यू आर पे कोण एस हो तो आप रट लो कि अगर ये दस है या अट्ठारह है तो ये इसका अट्ठारह माइनस दस करो आठ, और अट्ठारह और आठ का गुणनफल कर लो एक सौ चौवालीस, उसका वर्गमूल निकाल लो, वही इसकी भुज भुजा की लंबाई हो जाएगी। लेकिन मुन्ना हर बार ssc थोड़ा सा घुमाएगी ना इस क्वेश्चन में, क्यू एस की जगह पे पी एस की वैल्यू दे दी और आपने घटाना और गुणा करना शुरू कर दिया, दग जाओगे, ठीक है।
कहा गया कोई ट्रायंगल है जिसमें जो एंगल्स है वो एक दो तीन के रेशियो में है, तो आपको बताना है कि उनकी जो साइड्स होंगी करस्पॉन्डिंग उनका रेशियो क्या होगा, ठीक है। अब देखो आपको मैं इसका डायरेक्ट फार्मूला भी बता दूंगा, लेकिन पहले समझो। कहा गया कि उनके जो एंगल्स है one is to two is to three के रेशियो में, यानी तीन दो पाँच एक छः, छः बराबर एक सौ अस्सी, यानी एक बराबर तीस, यानी ये कोण नब्बे का हो गया, एक बराबर साठ का हो गया, एक कोण तीस का हो गया, ठीक है। अब तीस नब्बे साठ, आप राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ पे मिल रहा है हालांकि, तो ये मान लो तीस हो गया, ये वाला साठ हो गया और ये वाला नब्बे हो गया, ठीक है। अगर मैं मानूँ कि भैया ये वाली भुजा, ऐसे देखो, ये वाली भुजा ए रूट तीन की है तो ये ए की हो जाएगी, तो ये टू ए की हो जाएगी। अब आपको बताना है कि इनके सामने आमने आमने सामने के भुजाओं का अनुपात कितना होगा। तो तीस के सामने की भुजा ए, साठ के सामने की भुजा ए रूट तीन और उधर के सामने की भुजा नब्बे के टू ए, तो अनुपात आ जाएगा एक अनुपात रूट तीन अनुपात दो। एक तो ऐसे तरीका हो गया, अदरवाइज साइन रूल निकाल लो। साइन रूल कैसे निकलेगा, देखो कह, कहोगे साइन तीस अनुपात साइन साठ अनुपात साइन नब्बे। आपको तीनों कोण पता चल जाए तो अगर तीनों के सामने की भुजाओं का अनुपात पूछा जाए यानी ए अनुपात बी अनुपात सी, तो आपका क्या हो जाता है, साइन पहला कोण, साइन दूसरा कोण, साइन तीसरा कोण। साइन तीस एक बटे दो, साइन साठ रूट तीन बटे दो, साइन नब्बे एक, दो से गुणा कर दोगे तो एक अनुपात रूट तीन अनुपात दो। तो आपको ये पता होना चाहिए ये फार्मूला कि अगर ए बी सी तीन कोण है तो आपको उनके भुजा संगत भुजाओं का यानी करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो हो जाएगा sine A sine B sine C. तो ज्योमेट्री मतलब होता है कि कॉन्सेप्ट, और कॉन्सेप्ट अगर आपको आ गया, कोई कहता है ज्योमेट्री की शॉर्ट ट्रिक में पढ़ाऊंगा, तो उसको बताना मुन्ना अगर थोड़ा सा चेंज हुआ ना पेपर तो लल्ला से नल्ला हम बन जाएंगे। अभी किसी तरह से पढ़ते पढ़ते नल्ला से लल्ला बने हैं, ठीक है। तो आपको नल्ला से लल्ला बनना <coughs> आसान हो जाएगा अगर आप कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ोगे। लल्ला से नल्ला बनना, सॉरी <laughs> नल्ला से लल्ला बनना बड़ा कठिन हो जाएगा अगर आप कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ोगे। मैंने कॉन्सेप्ट पढ़ा है, आप नल्ले से लल्ले बने और लल्ले से नल्ले न बन जाना। अब देखो ऐसा प्रश्न देखिए, cos A cos B minus sine A sine B, formula पता है ना, कॉस ए प्लस बी होता है, कॉस सिक्सटी प्लस थर्टी यानी cos ninety, cos ninety zero, zero का वर्गमूल जीरो। अब अदरवाइज आप वैल्यू पुट करते कोई दिक्कत नहीं थी, वैल्यू पुट करके भी हो जाता, लेकिन cos A cos B minus sine A sine B आप फॉर्मूला पता होना चाहिए तो आप आराम से कर लो। कहा गया कि एक सर्कल है जिसका सेंटर ओ है, पी ए और पी बी दो टेंजेंट ड्रा की गई हैं बाहरी बिंदु पी से। ये पी ए है, ये पी बी, पर्सनल असिस्टेंट है ये, और ये पर्सनल बौरहा, ठीक है। ओ सेंटर है, पी से ड्रा की। ए ओ बी जो कोण है आपका वो कितना दिया गया है, एक सौ सोलह। अब आपको ओ पी बी की वैल्यू पूछी गई है, ओ पी बी यानी ये वाले कोण की। आप एक चीज़ माना करो कि अगर ए ओ बी पी दिया जाए तो आपको सीधे सबसे पहले एक चीज़ <coughs> दिखाना होता है कि जो कोण पी होगा और कोण ए ओ बी, आपको हमेशा पता होना चाहिए कि अगर ऐसा एक बिंदु से दो स्पर्श रेखाएं ड्रॉ की गई हैं पी और पी बी, तो जो कोण ए ओ बी होता है उसका और कोण पी का जो सम होता है वो एक सौ अस्सी होता है। यानी एक एक सौ सोलह हो गया तो ये वाला चौंसठ हो जाएगा। अगर पूरा चौंसठ है तो आधा कितना हो जाएगा, बत्तीस, यही पूछा गया था आधा।
देख लो, क्या गया sum of squares of sides of rhombus, यानी कि A square plus A square plus A square, rhombus मतलब होता है समचतुर्भुज, ये बराबर सोलह सौ ठीक है, यानी फोर ए स्क्वायर बराबर सोलह सौ, यानी ए स्क्वायर बराबर चार सौ, यानी ए बराबर बीस। अब बताओ ये प्रश्न क्यों पूछा गया मुझे नहीं पता। कहा गया एक जूसर मिक्सर है जिसका मार्केट प्राइस पचपन सौ रुपये, कहा गया तीन सक्सेसिव डिस्काउंट चालीस, तीस और बीस परसेंट का दिया जाता है, सेलिंग प्राइस बताओ। अब देखो इसको करने का एक तो सक्सेसिव डिस्काउंट का आप रिजल्टेंट डिस्काउंट निकाल लेते, अदरवाइज चालीस परसेंट डिस्काउंट मतलब होता है कि पाँच के खरीदते तो तीन का बेच देते, तीस परसेंट डिस्काउंट मतलब सात बटे दस का बेच देते, और बीस परसेंट डिस्काउंट मतलब होता है कि चार बटे पाँच का बेच देते। तो पाँच पचे पच्चीस और ये कट गया, पच, ये बाईस आ जाएगा। देखो एक जीरो कटा, पच्चीस से अगर पाँच सौ पचास में डिवाइड करेंगे तो बाईस हो जाएगा, बाईस तिया चार चार गुणे सात गुणे चार गुणा कर लो, छः सत्ते बयालीस, छः सत्ते बयालीस और चार छियालीस गुणे चार, तो हो जाएगा चार दुनिया आठ, चार छः चौबीस और चार चौको सोलह, दो अट्ठारह रुपये में वो बिकेगी। तो ये सिर्फ मुझे नहीं लगता कि इससे आसान तरीके से करवाई जा सकती थी, ठीक है, और हमने बहुत आसानी से कर भी लिया, आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। स्पीड थोड़ी तेज़ मैं इस वजह से हमेशा रखता हूँ कि आपको स्पीड पे काम ना करना पड़े, स्पीड मेरे साथ ही आपकी बढ़ जाए। और जब भी वीडियो देखा करो तो ऐसा नहीं कि मुंह बनाए बैठे हुए हो, ठीक है, साथ साथ प्रैक्टिस भी किया करो। और वीडियो अगर पसंद आएगी तो आपको ये तीन चार काम करने होते हैं, एक सेकंड का काम होता है, एक लाइक कर लेना, एक शेयर कर लेना और चैनल पर नए होना सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि लल्ला यहाँ पे मार्केट में बहुत सारे लुटेरे एजुकेशनल मार्केट में घूम रहे हैं, ठीक है। तो आप अगर ये चीज़ें नहीं पढ़ोगे तो आपको यही चीज़ें पढ़ाएंगे और बहुत अजीब तरीके से पढ़ाएंगे और आप उसका पैसा भी पे करोगे, ठीक है। तो अगर आपको पैसे बेकार नहीं करने हैं, अच्छे से पढ़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी चलो, गुड लक, लव you.